हेलो ब्यूटीफुल्स तो जी गुड मॉर्निंग अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। तो जी आज है संडे और उठने में थोड़ा लेट हो गई तो नौ बजे खाली मैंने वार्म वाटर लिया था क्योंकि लेट हो गई थी और कुछ भिगोया भी नहीं था, ज़ीरा, अजवाइन या कुछ भी, और जूस वगैरह भी लेने का मन नहीं करता अर्ली मॉर्निंग ड्रिंक में, क्योंकि विंटर से यार मन नहीं करता बिल्कुल भी, ठंड वैसे ही लग रही होती है, बस उठ के मन करता है कि गरम गरम कुछ चला जाए। देखो जी आज संडे है, पूरी थी और आलू और छोले की सब्ज़ी, छोलों में और आलू में देखो ऑयल नहीं है, बाकी जो ये पूरी थी इसको मैंने कागज़ में अच्छे से निचोड़ लिया था। तो अगर आपको कभी होता ऑप्शन नहीं होता तो इस तरीके से कर सकते हो, लेकिन घर की बनी हुई पूरी खाएँ, ठीक है। उसके बाद मैंने अपनी मिल्क टी ले ली थी, जो कि भाई मुझे चाहिए होती है अपनी ब्रेकफास्ट और इवनिंग में, विंटर्स है तो इवनिंग में ले ही लेती हूँ। फिर चलो एक रेसिपी शेयर कर देती हूँ, मैं कल करती बट मुझे टाइम नहीं मिला तो आज कर देती हूँ। तो ये मैंने बादाम ले लिए थे, साथ में है तिल। बादाम को मैं मिक्स मिक्सर जार में ग्राइंड कर लूँगी, मतलब थोड़ा दरदरा छोड़ देना है, ज़्यादा एकदम पाउडर नहीं बनाना। तो ये रेसिपी मैं बना रही हूँ विंटर स्पेशल और वेट गेन नहीं करेगी, ठीक है। एक चिक्की आप ले सकती हूँ, जी हाँ मैं चिक्की बना रही हूँ अपने स्टाइल में। आप बहुत से लोग ना इसमें मूंगफली डालती हैं, बट मैं इसमें बादाम डालने वाली हूँ। और बस विंटर स्पेशल है, बनाओ खाओ और मज़े करो। तो मैंने वन स्पून देसी घी ले लिया था, ठीक है, वन टेबल स्पून देसी घी। अब ये गुड़ है, तो गुड़ रखा हुआ था, मैंने सोचा चलो इसका कुछ बना लेते हैं, खाया तो जाएगा ना, और वैसे भी healthy होता है थोड़ा। एक चिक्की रोज़ खा सकते हो, वेट गेन नहीं होगा, बनाना, ठीक है। और कमेंट्स में भी बताना मुझे, पहले रेसिपी देख लो। तो मैंने जितना भी गुड़ था इसको ना मेल्ट होने देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी मत करना वरना ये जल के काला हो जाएगा एकदम। तो ये बिल्कुल पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाती है, कोई ऐसा ताम झाम नहीं है कि भाई बहुत ज़्यादा मेहनत वाला काम है। जब भी आपको स्वीट क्रेविंग हो और आप ये बनाओ और खाओ, ठीक है जी। बस इसको मेल्ट हो गया तो अब मैं इसमें क्या करूँगी, जितना भी मेरा बादाम का जो पाउडर था ना वो इसमें ऐड कर दूँगी। और अगर आपके पास बादाम नहीं है तो मूंगफली भी ले सकते हैं। फिर उसमें मैं ऐड करूँगी वाइट तिल। बस मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया। ऑफ़ करने के बाद ही मिक्स करना है, ठीक है, वरना ये बहुत ज़्यादा मतलब टाइट हो जाएगा। तो बंद करने के बाद इसे मिक्स करें। अभी मुझे तिल थोड़ा कम लगा था तो मैंने इसमें थोड़ी देर में ना मतलब मिक्स करने के बाद थोड़ी देर बाद मैंने और डाल दिया था, मुझे लगा कि कम है अभी, ठीक है। आ, ये इस तरीके से हाँ बस इसको मिक्स करना है और यूँ ही बन जाती है। आप कभी भी बनाओ खाओ। और इसमें नारियल वगैरह, अगर आपको नारियल का फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप नारियल डाल देना। फिर मैंने क्या करा, आपके पास मोल्ड हो तो वो भी ले सकते हैं, बट मेरे पास है वो भी ऊपर रखा हुआ है, मैंने कहा टाइम नहीं है उतारूँ धोऊँ, तो मैंने इसी पे कर लिया, कर सकते हैं इस पे भी। तो बस नीचे घी ज़रूर लगा दें ताकि वो हम जब कट करें ना तो एक एक पीस मतलब आसानी से निकल जाए, ठीक है। ऊपर से मैं कोशिश करी थी इसे वाइट करने की, बट मैंने सोचा ऑलरेडी तिल है इसके अंदर, मैं क्यों डालूँ <laughs> तो हल्का सा मैंने छिड़क दिया था। बाकी जब ये आ, मतलब ऐसे कर लो तो जो भी आपको शेप देनी हो वो आप दे सकते हो, ठीक है। और बस ये बन के तैयार हो जाएगा। बस कट करके ना आप इसे हाफ आवर रखते हैं ना, इतने ये सेट हो जाएगा, ठीक है। फिर मैंने क्या करा, जब इसको आधा घंटा हो गया तो मैंने एक एक पीस निकाला तो आसानी से निकल गए थे और बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे। घर में मेहमान आए थे, उन्हें भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे और दो कंटेनर में ये आ गया है और इसे खाएंगे और मज़े करेंगे। और चलो अब मैं आपको एक रेसिपी और शेयर करती हूँ वेज पुलाव की, मैं कैसे बनाती हूँ आपको बता रही हूँ। बाकी बहुत सारे तरीके होते हैं, हर किसी का तरीका अलग अलग होता है। मैं अपना तरीका दिखा देती हूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। और देखो मैंने ऑयल ले लिया था, आप इसमें हाफ़ अनियन ऐड कर दिए, साथ में तेज़ पत्ता और हरी इलायची ले ली थी मैंने तीन, उसके बाद मैंने थोड़ी सी काली मिर्च सात से आठ और लौंग ले ली थी पाँच से छः। उसके अलावा इसमें मैं ये ज़ीरा डाल दूँगी और एक ना वो मैं फिर नाम भूल गई उस फूल का, आ, खड़े मसालों का ये कोई सब फूल होता है, मैं नाम भूल गई, चलो कोई बात नहीं, आप समझ तो गए होंगे ना। फिर क्या करा, इसमें भूनने के बाद ना थोड़ा सा मैंने गार्लिक पेस्ट ऐड करा था, फिर इसे अच्छे से भूनना है, आ, इसकी स्मेल अच्छी मतलब निकल जाए गार्लिक गार्लिक की, ठीक है। और जब ये अच्छे से भून जाएगा तो कुछ वेजिटेबल्स होंगी या मसाले होंगे, पहले मसाले ऐड करूँगी इसमें मैं, जैसे कि हल्दी और पिसी हुई लाल मिर्च, आप जितना तीखा खाते हो अपने हिसाब से रखना, ठीक है जी। थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी कटी हुई अदरक, अदरक ज़रूर डालना है इसमें, अच्छा लगता है। बीच बीच में जब आता है ना खाने में निवालों में तो अच्छा लगता है, तो अदरक डाल देना, अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो पेस्ट डाल देना, क्योंकि राइस है थोड़ा बाद ही छड़ी जाएगी। <laughs> आ, फिर थोड़े से मटर थे और जी, इसके अलावा मैं इसमें जैसे कि गोभी है, गोभी ऐड कर दूँगा। आपके घर में जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हों वो ऐड कर देना, ठीक है। और इसके बाद थोड़ी सी बीन्स और कैरेट, मुझे ना बीन्स आलू की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। आ, मैं कैसे बनाती हूँ किसी दिन शेयर करूँगी। थोड़े से आलू डाल दिए थे इसमें। अच्छा जो ये मैं बना रही हूँ ना वेज पुलाव, ये जो है ना हाफ आधा किलो चावल के बना रही हूँ और जो चावल जो है ना वो कच्चे बासमती हैं, ठीक है। अब इसमें लास्ट में मैं सॉल्ट डालूँगी, सॉल्ट डाल के अच्छे से मिक्स करना। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूँगी। ऐड इसलिए करूँगी क्योंकि मैं इसमें चावल डालने से पहले ना इसमें एक सीटी लूँगी, ठीक है। और हरी मिर्च भी ऐड कर दी थी मैंने। अब बस इसको क्या करना है, आपको इसमें थोड़ा सा मुन्ना सा पानी डालना है, एक मतलब सीटी के लायक, और एक सीटी लगानी है और हाई फ्लेम पे एक सीटी लेके बस बंद कर दिएगा। अच्छा चावल जो है बासमती राइस है वो मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रख दिए थे, वो वीडियो में बनाना भूल गई थी। जैसी एक सीटी आई और मैंने इसको गैस को ऑफ़ कर दिया था और इसे खोला। अब इसमें डालूंगी मैं राइस जो कि आधे घंटे मैंने भिगो के रखे हुए थे। अच्छा कच्चे चावल भी पंद्रह से बीस या आधे घंटे हो भिगो दो ना तो दो सीटी में यूँ ही आ जाते हैं। एक सीटी हाई पे लो और एक सीटी लो पे ले लो तो, और फिर चूल्हे को बंद कर दो। इतने खिले खिले चावल बनेंगे मैं बता नहीं सकती।
बस इसको अच्छे से मिक्स करना और मिक्स ज़रूर कर लेना अच्छे से, कभी आप पानी डालो बस हो गया काम। मिक्स करने से ये होगा कि वरना कहीं कहीं से ना हल्का डार्क कलर आ जाता है। अच्छा इसमें लेमन जूस ज़रूर ऐड करना, चावल बहुत अच्छे खिले खिले बनेंगे, ये भी एक ट्रिक होती है। तो बस इसको मैं दो सीटी तक लूँगी और खोलूँगी। देखो कितने खिले खिले चावल बने ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे, बहुत ही ज़्यादा। और आप भी इस तरीके से बना सकते हो अपने घर में और बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। अगर वेजिटेबल्स है ना घर में तो यही बना लो, या वेज पुलाव बना लो या फिर वेज सब्ज़ी बना लो। बाकी मुझे पनीर इसमें बहुत अच्छा लगता है, बस पनीर को ऐसे ही सेका था और हमारी वेज पुलाव बन के तैयार है। तो आज के मेरे लंच में यही था। एट टेबल स्पून मैंने है ना वेज पुलाव ले लिया था, साथ में है और रेड वाली चटनी, ठीक है। मुझे बहुत ज़्यादा मन था काफ़ी टाइम से, आज खाने को मिल गया।
देखो जी मगरिब हो चुकी है और मतलब इवनिंग स्नैक मैंने लिया नहीं था, सिर्फ कॉफ़ी ले ली थी। तो मुझे लगी भूख तो मैंने एक किन्नू कट कर लिया था, कट नहीं छील लिया था, तो बस वही खा रही हूँ। ये मेरा इवनिंग स्नैक रहा। मिलती हूँ डिनर टाइम पे और वैसे खाना बना रही हूँ मैं किचन में, और जो भी खाऊंगी आपके साथ शेयर कर दूँगी।
तो जी बिरयानी की रेसिपी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ मैंने गोश्त ले लिया था, डेढ़ किलो गोश्त थे, साथ में है दो प्याज मीडियम साइज़ के, उसमें काली मिर्च सात से आठ, हरी इलायची, ज़ीरा और लौंग डाल दूँगी और ये फूल। <laughs> अच्छा लौंग मैंने डाली है आठ से दस और काली मिर्च भी आठ से दस, बीस इसमें सॉल्ट डालूँगी, थोड़ा सा पानी डालूँगी, उसके बाद सीटी ले लूँगी। फिर मैंने इसमें गार्लिक पेस्ट डालना भूल गई, फिर मैंने सीटी नहीं आई थी, जल्दी से इसे खोला, फिर एकदम से डाला, उसको सात से आठ सीटी लूँगी। उस और दूसरी साइड मेरा बन रहा था कीमा, हरी मिर्च कीमा, तो बस कीमा भून रही हूँ यहाँ पर। हरी मिर्च थोड़ी अच्छी लगती है ना, कच्ची कच्ची आती हुई। फिर मैंने क्या करा, बिरयानी के लिए मैंने ऑयल लिया, उसमें गार्लिक डाल के अच्छे से भून लिया। फिर थोड़ी सी हरी मिर्च है और ये वो है बिरयानी वाली, जो बिरयानी में डलती है ना हरी मिर्च का अचार नहीं, आप समझ जाओ तेल में कुछ करते हैं इसको। आपके पास अचार है, अचार भी डाल सकते हैं, बट मैंने ये डाल दिया, खट्टा नहीं होता। फिर जितनी भी यखनी हमने तैयार करी थी वो डाल दूँगी और अदरक डाल दूँगी, ठीक है। फिर इसमें आ, अच्छे से इसको जैसे उबाला आ जाएगा तो उसमें राइस डाल दूँगी। राइस जो है आ, सेला पक्के वाले होते हैं ना वो हैं। और फिर इसको जब ये अच्छे से मतलब चावल हो जाएंगे ड्राई तो उसमें जर्दे का रंग डालना है बस। और ये ना मेरा कौरमा और साथ में है कीमा। कौरमा जो है वो चिकन का है और ये है नहारी। और नहारी जो है मेरी आप ही ने बनाई थी। और जो मेरा डिनर है देखो ये रहा, राइस की क्वांटिटी है और सिक्स टी स्पून, साथ में है कीमा। कीमे में ऑयल बहुत ज़्यादा कम डाला था मैंने, और रायता है बूंदी का, और एक आ, पाव मतलब रोटी है। संडे है, ऐसा हो सकता है संडे में बाहर ना निकलूँ, तो जी मैं निकल चुकी हूँ डिनर करने के बाद। और ये फैसल क्या कह रहे हैं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, आपके समझ में आए तो बताना। और साथ में आप ही भी जा रही हैं अपने घर, तो उनको उनके ना ऑटो के साथ साथ हम अपनी बाइक चला रहे थे, डर लगता है ना क्योंकि
बस हम लोग ना डिनर करने के बाद मैं निकल गई नंद के यहाँ जाने के लिए, और साथ में ना मेरी आप मतलब साथ में आई हम लोगों के, बस उनको घर के बाहर हम छोड़ेंगे, ऑटो में थी वो, और मैं जा रही हूँ दूसरी गाड़ी में। और क्यों जा रही हूँ वहाँ जाके बता दूँगी। और मतलब उनके हस्बैंड की तबीयत ठीक नहीं है, हम लोग गए नहीं थे, इसलिए हम लोग जा रहे हैं। यहाँ अंधेरा मेरे आप का ऑटो आ रहा है और।
तो जी वहाँ पहुँचे, वहाँ शामी कबाब, कचौरी और बॉइल्ड एग। तो मैंने शामी कबाब खाए थे और कचौरी भी ले ली थी और अंडे भी ले लिए थे, मैंने सभी ले लिया था। ज़्यादा ज़िद कर रही थी और खाना पड़ गया। फिर घर आने के बाद मैं सोच रही हूँ मैंने ऐसा क्यों करा, diet पूरी ख़राब हो गई, डिनर भी हैवी हो गया, डबल डबल खा लिया। चलो कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है। चलो जी वीडियो पसंद आए। और ठंड इतनी थी ना, हद से ज़्यादा मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है, मेरा मुँह बड़ा हो गया <laughs> ठंड की वजह से <laughs> सूज गया। चलो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो। Bye bye, take care.